नमस्कार दोस्तों मैं हूं रंजन आप देख रहें दिगंता टुरिजम यूट्यूब चैनल आप सभी विवर्स को चैनल की तरफ से हर्दिक स्वागत हैं दोस्तों आज में बताऊंगा ओनलाइन फ्लाइट टिकेट बुकिंग्स के बारे में जी दोस्तों ओनलाइन कैसे थाइलेंड के लिए फ्लाइट टिकेट बुकिंग करते हैं कहां से करते हैं वो भी बाजट प्राइस में इसी के बारे में आज जानेंगे तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेके आम तक देखते रहें वीडियो शुरू करने से पहले उन व्यूर्स को ब आई कीजिए शेयर कीजिए तकि हमारा चैनल के आने वाला हार वीडियो का अपडेट आपको मिलते रहें तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं दोस्तों ऑनलाइन बैंकोक फ्लाइट बुकिंग करने के लिए साबसे पहले आपका ब्राउजर ओपन कीजिए ब्राउजर पर टाइप कीजिए यात्रा.com जी दोस्तों देखिए दोस्तों सबसे पहले जो लिंक है यात्रा.com का इसमें क्लिक कीजिए देखिए जैसे मैंने लिंक पे क्लिक किया यात्रा.com का ओफिशियल वेबसाइट ओपन हो गया आप यहां पे देख सकते हैं दोस्तों बहुत सार आप्शन्स हैं प्लाइट, होटेल, होमस्ट है, holidays, buses, trains, etc. दोस्तों सबसे पहले प्लाइट चूस कीजिए इसके बाद आप कहां से कहां तक जाना जैसे कि दोस्तों कलकत्ता से बैंकोग के लिए फ्लाइट बुकिंग करना है तो दोस्तों सबसे पहले आपका यहां पे शोर्स चूस कीजिए जैसे कि मैंने कलकत्ता चूस किया इसके बाद आपका डिस्टिनेशन बैंकोग चूस कीजिए इसके बाद आप जार्नी डेट चूस कीजिए जैसे कि दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं 18 जानुवारी 2018 मैंने चूस किया इसके बाद आप रिटर्न डेट यहां से चूस कीजिए इसके बाद आप passenger options यहां से चूस कीजिए कितने passenger है यहां से आप select कर लिजी दोस्तों इसके बाद आप search option पे click कीजिए देखिए दोस्तों जैसे मैंने search option पे click किया नौया page open हो गया यहां पर आप देख सकते हैं बहुत सरा flights open हो गया इंडिगो, स्पाइज जेट, यारिशिया, दोस्तों यहां पर आप देखिए, सबसे पहले जो फ्लाइट है इंडिगो का, कलकत्ता से बैंकक जाने के लिए, इसके टाइमिंग देखिए दोस्तों, दो घंटा, 45 मिनिट्स, बैंकक से कलकत्ता, यहां पर दो टाइमिंग से दोस्तों, यहां सब कोई भी टाइमिंग आप चूस कर सकते हैं, इसके बाद देखिए दोस्तों, यहां पर इंडिगो का जो फ्लाइट पेर है, 9458 और भी इंडियन कारेंसी में, बहुत ही बाजेट प देखिए, जैसा है मैंने बुक नाओ आप्शन पर क्लिक किया, नौया पेज ओपेन हो गया, दोस्तों, यहां पर आप देख सकते हैं, बुकिंग डिटेल्स ओपेन हो गया, अब यहां पर चेक कर लिजिए, कलकत्ता से बैंकक, बैंकक से कलकत्ता, देखिए दोस्तों, यह रिफंडेबल फियर है, इकोनोमी क्लास, देखिए दोस्तों, आप लागेज में देखिए, हाँ पर 20 kg, साथ में आप ले जा सकते हैं, अगर इससे ज्यादा होगा दोस्तों, अलग से आपको चार्जस देना परेगा, तो दोस्तों, राइट साइट में आप देखिए, प्लाइट पेर 9458, दोस्तों, यहां पर देखिए, इसके बाद आप continue पर क्लिक कीजिए, देखिए दोस्तों, जैसे मैंने continue पर क्लिक किया, यहां पर आपका mail, id and mobile number options आगे हैं, आप यहां पर आपका mail id टाइप कीजिए, यहां पर आपना mobile number टाइप कीजिए, दोस्तों, यहां पर एक चीज़ बता देता हूं, मैंने यहां पर डेमी, mail id and mobile number यूज़ किया, आपको दिखाने के लिए, दोस्तों, आप आपना original mail id and original mobile number यहां पर यूज़ कीजिए, इसके बाद दोस्तों, आप book as a guest यहां पर क्लिक कीजिए, देखिए दोस्तों, जैसे मैंने क्लिक किया, passenger details पर इस open हो गया, यहां पर देखिए आपका total fare 9957, including insurance, travel insurance, दोस्तों यहां पर टाइटल चूज़ कीजिए, जो भी आपका हो, इसके बाद आपका first name यहां पर type कीजिए, यहां पर अगर middle name है, यहां पर type कीजिए, इसके बाद दोस्तों आप last name type कीजिए, अपना date of part चूज़ कीजिए, यहां पर contact details की, देखिए यहां पर mail id, और original mobile number यहां पर type कीजिए, दोस्तों यहां पर देखिए, तीन options हैं, जैसे की add meals, add baggage, select seats, दोस्तों अगर आप चाहे, online आप आपका meal चूज़ कर सकते हैं, अगर आपका extra baggage है, 20 kg से ज्यादा, तो आप यहां से आप चूज़ कर सकते हैं, आपने online seat भी चूज़ कर सकते हैं, दोस्तों फ्यलालत मैं रहन दूँगा, इसके बाद आप continue पर click कीजिए, देखिए दोस्तों जैसे मैंने continue पर click किया, यहां पर travel insurance page open हो गया, देखिए दोस्तों continue with insurance and without insurance, दो options हैं, वोई भी आप चूज़ कर सकते हैं, तो दोस्तों मैं without insurance चूज़ करता हूं, देखिए जैसे मैंने चूज़ किया, payment option page open हो गया, आप यहां देख सकते हैं, बहुत सारा payment option है, यहां पर देखिए, credit card, debit card, net banking, UPIF, EMI option, mobile wallet, cash card, दोस्तों बहुत सारा payment option से, दोस्तों आज मैं बता हूंगा, debit card से आप कैसे online flight ticket booking कर सकते हैं, इसके बारे में, दोस्तों सबसे पर आप यहां पर आपका card number चूज़ कीजिए, आपका card जो भी हो, visa, master, रूपे, तो यहां पर आपका 16 visit card number टाइप कीजिए, इसके बाद आपका नाम यहां पर टाइप कीजिए, इसके बाद expiry date, month, and year चूज़ कीजिए, इसके बाद आप CBP code, 3 digit का यहां पर टाइप कीजिए, तो दोस्तों इसके बाद आप पेन आप पर क्लिक कीजिए, दोस्तों जैसे आप पेन आप पर क्लिक कीजिएगा, आपका register mobile number पर OTP आजाएगा, OTP डालके जैसे contract पर प्लिक करेंगे, आपका flight tickets booking हो जाएगा Thailand के लिए, तो दोस्तों बहुत ही आसान है online flight ticket booking करना अभी Bangkok के लिए, उमीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया हो, tourism related कोई भी जानकारी के लिए, वीडियो का नीचे comment section में comments कीजिए, अशके लिए बास इतना ही, आगले वीडियो पर ज़रूर मिलते है, नया जानकारी के साथ, अब तक क आगले नीचे है, प्रयोख भाले के साथ, झागले के साथ